हाय, तो संडे का दिन है, शाम का टाइम है, शाम के अभी बजे हुए हैं पाँच। और आज का था ना कि आज हम लोगों ने सुबह बिस्किट और चाय ले लिया था। देन उसके बाद दिन में हमने दाल चावल बनाए थे और लगभग हमने बारह साढ़े बारह बजे अपना लंच कर लिया था। मतलब आज शायद बहुत महीनों बाद ऐसा हो रखा है कि हमने इतनी जल्दी अपना लंच कर लिया था। फिर उसके बाद हम लोगों ने रेस्ट किया और तीन बजे हम सब उठ चुके थे क्योंकि काफ़ी हो गया था, एक डेढ़ घंटा बहुत ज़्यादा होता है दिन में सोने के लिए। उसके बाद जाके किचन में आए, फिर बच्चों के लिए मिल्क गर्म किया तो मिल्क पिया बच्चों ने। देन उसके बाद थोड़ी देर करी पढ़ाई और मैंने किया अपने काम। फिर शाम का टाइम था, मैंने बोला फटाफट से सब्जी बना लेती हूँ। फिर सुरल जी ने बोला कि आज है मेरी पार्टी, तो उन्हें पार्टी में जाना है। तो अगर जब सुरल जी कहीं पार्टी में जाते हैं ना या कहीं पे भी जाते हैं मतलब नाइट के लिए, तो उस टाइम पे हम ना शॉर्टकट खाना पकाते हैं। मीन्स आटा गुदा होगा तो अंडा बना लेंगे या कभी आलू के गुटके बना लेंगे, तो हम ऐसे बनाते हैं। तो आज भी सिरोला जी की पार्टी है, तो आटा यहाँ पे देखिए मैंने गूँथ लिया। आटा गूँथ के ना मैंने इस कंटेनर में रख लिया एकदम। तो और आलू मैंने बॉईल नहीं करे क्योंकि आज हम बनाएंगे अंडा ऑमलेट। बच्चों को ना ऑमलेट काफ़ी ज़्यादा पसंद है और क्या होता है ना कि शॉर्टकट भी होता है, जल्दी भी बनता है, बच्चे अच्छे से खा भी लेते हैं। बट अभी थोड़े से बर्तन हैं जो मुझे वॉश करने हैं बच्चों के दूध के और आटे के, उनको वॉश करते हैं। देन उसके बाद चलते हैं बाहर की ओर और, और बाहर से आने के बाद फिर मिलूंगी मैं आपसे, तो आप लोग बने रहिए मेरे साथ।
तो जी शाम का टाइम है, लगभग आठ बज चुका है और यहाँ पे हम सब अपने अपने कामों में लगे हुए हैं। तो अथर्व के पेपर ख़त्म हो चुके हैं बट आदि के अभी भी चल ही रहे हैं, तो इस वजह से दोनों को दोनों यहाँ पे पढ़ाई कर रहे थे और मैं कुछ अपने डॉक्यूमेंट्स ढूंढ रही थी। तो शाम को थोड़ी देर हमने घूमा, मतलब एक राउंड लगाया, देन उसके बाद थोड़ी देर बैठे और उसके बाद हम आ चुके थे अपने रूम पे। तो शाम का टाइम है, बच्चों को थोड़ा सा रूटीन में तो आना पड़ेगा, थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा। एंड अथर्व को मैं इसलिए पढ़ा रही हूँ क्योंकि अथर्व अगर नहीं पढ़ता है ना तो वन वीक के अंदर जितना उसने पढ़ा है सारा भूल जाता है। तो एक तरीके का ये अथर्व का रिवाइज़ हो रहा था और आदि कर रहा था अपने मैथ्स के सम्स। देन उसके बाद मैं आई किचन में, तो मॉर्निंग के टाइम पे सरला जी कुछ बहुत सब्जियां लेके आए थे। आजकल काफ़ी दिन से हम सब्जी मंडी नहीं गए हुए हैं, तो थोड़ी बहुत सब्जी सरला जी जब भी मार्केट जाते हैं लेके आते हैं। तो आज भिंडी और यहाँ पे देखिए खीरा लेके आए थे, तो दोनों को मैंने दिन में ही वॉश कर लिया था बट ऑर्गेनाइज नहीं कर रखा था। तो यही है कि इतना बड़ा जो मेरा जो बर्तन है उसको मैं नहीं रख सकती, तो मैंने छोटे से कंटेनर में भिंडी को रख लिया था। बट कुछ ज़्यादा हो रही तो मैंने क्या किया, रबड़ ले लिया और रबड़ से अच्छे से इसको टैग कर लिया। पता है रबड़ ना हमारे बहुत यूज़ आता है इस चीज़ में और ख़ासकर मेरे तो बहुत ज़्यादा। देन उसके बाद मैंने फ्रिज में ऑर्गेनाइज़ कर लिया था एंड नेक्स्ट डे मैंने सोचा है कि मैं कद्दू की सब्ज़ी बनाऊंगी। तो कद्दू मैंने बाहर निकाला, कट कर लेती हूँ करके, लेकिन फिर मन नहीं करा, फिर मैंने उसको अगेन रख लिया था फ्रिज के अंदर ही।
और जितनी भी सब्जियाँ थी सबकी सब ऑर्गेनाइज़ कर ली थी और उसके बाद मैंने रोटी बनाना स्टार्ट किया था। तो यहाँ पे देखिए धनिया भी रखा हुआ है। एक्चुअल में क्या हुआ ना, सिराला जी पुदीना भी लेके आए थे और धनिया भी लेके आए थे एंड आज अगेन धनिया और लेके आ चुके हैं। तो कोई बात नहीं, धनिया की चटनी काफ़ी ज़्यादा टेस्टी होती है। देन कुछ बहुत जो बर्तन थे उन बर्तनों को फटाफट से वॉश कर लेते हैं। ज़्यादा नहीं थे, बस बच्चों के मिल्क पिए हुए बर्तन थे, तो मैंने सोचा इनको वॉश करते देन उसके बाद घर के और सारे काम करेंगे। काफ़ी दिन से सोच रही थी कि आपके साथ कुछ शेयर करूँगी, तो मैंने सोचा क्यों ना आज टाइम है तो मैं शेयर भी करूँ आप लोगों के साथ। तो यहाँ पे देखिए बर्तन धुल जाएंगे, बर्तन धुलने के बाद हम बनाएंगे रोटी। तो हर कोई रोटियाँ अलग-अलग तरीके से बनाता है और मतलब अलग-अलग तरीका होता है और कोई कोई एक साथ पांच रोटी, कोई कोई एक साथ तीन रोटी, कोई कोई एक साथ एक ही रोटी बनाता है। तो जब मैं छोटी थी ना, लगभग मैं एट नाइन्थ में पढ़ती थी तब की बात है, तब हमारे जो ऊपर जब हम पापा के साथ रहते थे ना, तो हमारे ऊपर जो क्वार्टर में एक आंटी रहती थी, तो वो हमेशा पांच रोटी या छः रोटी एक साथ बनाती थी। तो वो मुझे बताती थी कि सुमन मैं ऐसे बनाती हूँ, बट मैं सोचती कि ऐसे कैसे बन सकता है। फिर मैंने उनको बोला कि जब भी आप बनाओगे तो एक बार मुझे बुला लेना। फिर उन्होंने मुझे बुलाया, तो तब से मैंने देखा कि हाँ एक साथ ऐसे भी रोटियां बन सकती है। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आपके साथ शेयर करूं कि हम एक साथ तीन से चार रोटियां कैसे बना सकते हैं। और यहाँ पे देखिए बातों बातों में हमारे जो बर्तन हैं वो सारे धुल चुके थे और यहाँ पे देखिए सिंक को मैंने अच्छे से क्लीन कर लिया था। और नॉर्मली आपको पता ही है सिंक दिन में चार से पाँच बार तो क्लीन हो ही जाता है, क्योंकि सिंक ही एक ऐसा एरिया जो बहुत जल्दी गंदा भी हो जाता है और जिसको हमें बहुत ज़्यादा साफ़ रखने की ज़रूरत पड़ती है। तो जितने बार भी हम लोग अगर बोले कि बर्तन धोते हैं तो फटाफट से हल्के हाथ से हम अपना सिंक भी वॉश कर ही लेते हैं। तो सबसे ज़्यादा जब हमारी क्लीनिंग अगर बात करते हैं दिन भर में तो सिंक की ही होती है। तो यहाँ पे देखिए मैंने रोटी बनाना स्टार्ट कर लिया है और आज मैं आपको बताऊंगी कि एक साथ कैसे तीन से चार रोटी या पाँच से छः रोटी हम बना सकते हैं। तो नॉर्मली सिराला जी नहीं है तो हम लोग नॉर्मली चार से पाँच ही रोटी खाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने रोटी को अच्छे से बेल लिया और उसके बाद मैं इसको चढ़ा लूँगी गैस पे। देन उसके बाद मैं फटाफट से दूसरी रोटी बेल लूँगी। और ये पता है काफ़ी इजी है, बट बस मुझे इसमें एक चीज़ लगता है कि ना जो रोटियां होती हैं ना उतनी ज़्यादा खाने में टेस्टी नहीं बनती हैं। इस तरीके से हाँ कभी जल्दी हो रही हो या आप कहीं के लिए लेट हो रहे हो तो ये बात है, बट अगर आपके पास नॉर्मली टाइम है तो हमेशा एक एक रोटी ही बनाइए। वो जो वो फुलके होते हैं ना काफ़ी अच्छे फूल जाते हैं, बट ये जो रोटी होती है ना ये अच्छे से नहीं फूलती है। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक रोटी बनाई थी, देन जैसे वो सिक गई तो उसके पीछे एक रोटी मैंने और डाल दी थी और जैसे ही मैंने उसको पलटा तो दूसरी रोटी भी सिक गई थी तो उसके पीछे भी एक रोटी और डाल दी। तो यहाँ पे देखिए मेरी तीन रोटियाँ ये हो चुकी है। तो अभी मैं इसको इस तरीके से पलट लूँगी। देखिए एक साइड का सिक गया था, अब दूसरे साइड की रोटी सिक जाएगी। फिर इसी तरीके से अपोजिट पीछे साइड की रोटी भी हमें सेकनी है। ये देखिए ये भी सिक चुकी है और इसको भी हम पलट लेंगे। तो ये होने को पकती है, खाने में अच्छी होती है, बट एक जो जो हम अकेले में जो एक फुल्का बनता है ना, उसका जैसा टेस्ट नहीं आता क्योंकि वो बहुत सॉफ्ट होता है, ये थोड़ा सा ना हार्ड बन जाती है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों साइड से मेरी जो रोटियाँ हैं वो एकदम पक चुकी हैं। अब इसको हम अगर सेकते हैं गैस में तो ये इतने अच्छे से नहीं फूलती है, थोड़ा सा जली जैसी हो जाती है, तो आप देख सकते हैं। बट हाँ, कभी-कभी क्या होता है, हमको जल्दी होती है और जल्दी के टाइम पे हमें रोटी पकानी हो तो उस टाइम के लिए ये बेस्ट ऑप्शन है आपके पास कि आप फटाफट से बनाते रहिए, सेकते रहिए और रोटी फटाफट से सर्व करते रहिए। तो गरम-गरम तो कोई भी रोटी हो अच्छी ही होती है। देखिए लास्ट रोटी मेरी काफ़ी अच्छी फूल चुकी थी। तो अब मैं आपको बताऊंगी कि सिंगल रोटी कितने अच्छे से फूलती है। आप ये देख सकते हैं कि मेरी जो रोटियां हैं कितने अच्छे से फूल गई है सिंगल वाली, और जो मैंने साथ में तीन रोटी पकाई थी उनमें से सिर्फ एक ही रोटी फूली थी। तो इस तरीके से आप बना सकते हैं अगर आप कभी भी जल्दीबाजी होती है। देन उसके बाद करते हैं अपना dinner और मिलते हैं आपको थोड़ी देर में।
तो जी अभी हम जा रहे हैं नाइट में आज वॉकिंग के लिए। तो सिरोला जी अभी आ रखे हैं पार्टी से और उसके बाद उन्होंने बोला कि चलो घूम के आते हैं, तो हमने कहा ठीक है फिर। बट ये ना जो ये नया ट्रैकिंग एरिया बना हुआ है इसका सर्वे कर रहे हैं, देख रहे हैं कि कैसा बन रखा है करके, और मैं रोड में चल रही हूँ। तो सबसे अच्छी बात यही होती है क्वार्टर्स में कि शाम के टाइम या दिन के टाइम जब आपको जब भी मतलब टाइम है आप वॉक कर सकते हो। खुला एरिया है, ठंडी ठंडी हवा चल रही है, आप देख सकते हो मेरे बाल भी पूरे उड़ रहे हैं। और सिरल जी ने कुछ ज़्यादा ही आज खा लिया है, तभी शायद आज महीनों में हम अभी निकल रहे हैं आज बाहर बहुत दिनों बाद वॉक करने के लिए। और आपको दिखाई दे रहा होगा जो एरिया है यहाँ पे, देखिए सिरल जी अभी भी वो ट्रैक जो नया बन रखा है इसी में चल के आ रहे हैं और मैं पैदल चल रही हूँ। हम लोगों ने ना dinner कर लिया था बट फिर भी सिरल जी वहाँ से पैक करके लेके आए थे, तो वो ऐसे रख दिया हम लोगों ने। अब कल दिन में या शाम को ही खाएंगे क्योंकि बच्चों ने भी थोड़ा बहुत खाया, देन उसके बाद मैंने फ्रिज में रख लिया था। और फिर बच्चों को दिया फ़ोन क्योंकि आज वो दिन में सो रखे हैं तो अभी नहीं सोएंगे, और हम दोनों आ चुके थे वॉक करने के लिए। तो आप देख सकते हैं थोड़ा बहुत यहाँ पे जंगल वाला एरिया भी है, तो कभी-कभी लेपर्ड आ जाता है यहाँ पे। तो उस टाइम पे क्या होता है, जब लेपर्ड आता है तो हम सब के सब रूम के अंदर रहते हैं, मतलब कहा जाता है कि रूम से बाहर मत निकलना, स्पेशली बच्चों को। तो अभी तो फ़िलहाल सब जगह शांति है और इस टाइम पे गर्मियों के टाइम पे खासकर यहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छी ठंडी हवा चलती है। मतलब गर्मियों के टाइम पे तो ना बारह बजे तक लोग यहाँ पे ऐसे घूमते रहते हैं रोडों में। और यही हम कभी रेंट में या कहीं और जगह रहें तो वहाँ पे क्या होता है कि हमें इतना एकदम फ्रीली ओपनली हमें कोई भी जगह नहीं मिलती है। तो अभी हम थोड़ी देर करते हैं, गप्पे मारते हैं और उसके बाद चलते हैं सीधे घर की ओर।